हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पूरा जलकर राक हो गया सुच्रा मिलने पर पूलिस भी मौके पर पहुची आग से देड़ से दो करोड रुपे का नुकसान हो गया पूलिस शॉट सरकीट से आग लगना बता रही है दरसल शुक्रवार की रात को करीब दो बज़े सिंदरी चौराहे के पास बल्देव नग शौरूम मालिक शौरूम के पीछे कुछ दूरी पर रहते हैं लोगों ने पूलिस और फायर बिगेट सुचना देने में करीब आदा घंटे का समय लग गया आग इतनी भीशन दीखी पीछे की तरफ आवस्य इलाका होने के कारण वहां के लोग देशत में आ गए नगर पर शौरूम में बाइक और पार्ट का समान जलकर राक हो गया शौरूम के मालिक चंदर प्रकाश के मुताबिक गुरुवार को लक्ष्मी पूजन करने के बाद शौरूम को बंद किया था शुक्रवार को शौरूम खोला नहीं था इसी रात को शौरूम में आग लग गई आग शौरूम के अंडर राउंड नई बाइक थी जो करीब 25 से 30 थी जिसकी एक की कीमत करीब देड़ लाग रूपे के ऊपर थी शौरूम में आटो पार्ट्स वह एससरीस भी थी वह भी जलकर पूरी तरह से राक हो गई आग लगनी से करीब देड़ से दो करण रूपे का नु करीब चार घंटे की मशक्कत के बाद सुबह साड़े साथ बजे आग पर काबू पाया गया शौरूम पूरा जलकर राक हो गया आट फायर बिगेट ने चार घंटों में पाया काबू आग की सुचना मिलने के बाद नगर परिशत की पांच फायर बिगेट पहुच गई थी आग इतनी भयंकर थी कि आग पांच गाड़ियों से आग पर काबू पाया नहीं जा रहा था इसके बाद क्रेन एनरजी राज वेस्ट और सिविल डिफेंस की फायर बिगेट को बुलाया गया फायर बिगेट की गाड़ियों ने दो-दो फेरे करके आग पर काबू पाया ल लोग देशत में आ गए रात को पूरा मोहला जग गया और आग बुजाने का इंतिजार करने लग गया सुबह करीब साड़े साथ बजे आग पर काबू पाने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली जागरू टीवी के बाड़ मेर सिर्खास रिपोर्ट